आज बनाएंगे हलवाई की जैसी खस्ता और करारी मसालेदार मठ्री ये सुनिए इनकी आवाज तो ऐसे ही मठ्री बनेगी घर पर जब आप इसमें एक सीक्रिट इंग्रेजिन डालेंगे और वो आप वीडियो में आगे देखेगा तो चलिए शुरू करते हैं रेसेपी मसाला मठ्री बनाने के लिए सबसे पहले हम इसके लिए मसाला तयार करेंगे तो हम एक मोटर में लिया है वन टीसपून काली मिर्च वन टीसपून अजवाइन वन टीसपून जीरा और इसे के साथ थोड़ी सी हिंग्ग का फ्लेवर इन मठ्री में बहुत अच्छा लगता है यह सब्हकों ख्रust कर लेंगे इन तिन मसालों के साथ ही यह मठ्री बहुत टेस्टी मरेगी तो इन है हमें हलका सा क्रश कर लेना है और बस मसाला बनकर के तैयार है अब एक बॉल में हमने देटे कप मैदा लिया है आप चाहें तो आदा मैदा और आठा भी ले सकते थे और इसे के साथ हम इसमें डालेंगे टू टेबर स्पून चावल काटा यही एक सिक्रेट इंग्रेजेंट है जिससे की यह मठरी बहुत ही क्रिस्पी और खस्ता बनेंगी स्वादा नुसार हम इसमें नमक एट करेंगे मैंने हाफ टे स्पून नमक लिया है और साथ ही इसमें यह त्यार किया हुआ मसाला अट करेंगी और थोड़ी सी कसूरी में थे अट कर देंगी और बस इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं आपर हमने सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मॉयन लगाएंगे मौईन आप ओयल का भी ले सकते हैं और घी का भी ले सकते हैं हमने यहाँ पर टू एंटाफ टिबल स्पून घी का यूस किया है अभी मैं इसमें तीन छोटे चमज घी अड़ करूंगी और इसे मैदा में अच्छे से मिक्स करेंगे तो जबभी मठी बनाएं की कुई से अच्छे से मिक्स करें जिसे मठी एकदम खसता बनती है और घी अच्छे से मिक्स करने के बाद एक बार इसे बाइन करके देख ले अगर यह बाइन नहीं हो यानि मोईन एकदम परफेक्ट है, तो अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी लेकर इसका एक टाइट डोल लगा लेंगे, इन मत्री को बनाने के लिए हम एकदम सक्त डोल लगाना है, तो टोटल हमने आपर वन थठ का पानी का ही यूज किया है, इस डोल को लगाने के लिए, और इसे थोड़ा सा कूट लेंगे जिससे यह आटा थोड़ा सा नरं होगा और तो यह एक ट्रीक है मट्री और थोड़ा सा नला अगर आपको लगी की अ सब्सक्रेज़ा को इस तरीके से आटे को फोल करेंगी और फिर से हमेसे नरम करेंगी एक से दो मिनट ही हम इसे करना है और अब इस आटे को हम फिर से बाइन कर लेंगी और 10-15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगी पंदरा मिनट हो चुके हैं अब इस आटे को हम एक बार फिर से नीट कर लेंगे और इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बनाएंगे तो जितनी बड़ी आपको मठी बनानी है उसके कोडिंग आप बॉल्स दोड़े एक-एक बॉल को हम रोल करेंगे और बहुत अच्छे से प्रेस करेंगे और देखे हमने ये सभी बोस बना ली है तो ये आटा इतना सकत है कि हम इसके ओपर ओईल या घी लगाने की बिल्कुल जरुरत नहीं है ये बिल्कुल भी आपस में चिपकेंगी नहीं अब हम इनकी मठ्री बना लेंगे और इन मठ्री को बेलने के लिए हमें एक या दो बारी बेलन चलाना है इससे जजादा हम बेलन नहीं चलाएंगे वरना ये बहुत जादा पतली हो जाएगी और बस इस तरीके से हम ये सभी मठ्रियां बना लेंगे तो अगर आपको मेरे तरीके से फूली हुए मठ्री बनानी है तो आप फोक से प्रिक ना करें और नहीं तो आप इस तरीके से फोक से प्रिक कर सकते हैं जिसे की मठ्री फूलेगी नहीं तो जैसा आपको अच्छा लगे आप उस तरीके से मठ्री बनाएं अब हम इने फ्राइ करेंगे और इन मठ्र तरीके का गरम ओयल चाहिए ज्यादा हाई हीट पर भी हम इने फ्राई नहीं करेंगे वरना यह मठ्री खसता और करारी नहीं बनेंगी यह सौफ्ट ही रहेंगी इस बात का जरूर से ध्यान रखें ओयल हलका सा गरम हो यह दीर से उठकर ऊपर आए और जब हम इने फ्राई करे देंगे सबी मठ्री फ्राई हो चुकी हैं यह उपर आजुकी हैं तो अब इन्हें फिलिप करते हुए इन्हें कृपड़ी कर लेंगी और फ्रेम को हम स्लों मिद्यम के बीच में ही रखेंगे जिससे यह मठ्री एक्दम क्रिस्पी रहेंगी। यह अब इनका color spirit हो गया है आ बहुत क्रिस्पी और खस्ता मट्री बनी है दिवा जरूर से बना कर देखेगा